Normal cut three dotted blouse professional तरीके से ये कैसा कट करना है आज मैं आपको दिखाऊंगा। मैं हूं मास्टर केवी। ये बैक से पहले से कटा हुआ ये बैक से मैं three dotted blouse कैसा कट करूंगा आज मैं आपको दिखाऊंगा। पहले दो लाइंस ऊपर फ्रंट ओपन के लिए और दो लाइंस। इसका मेजरमेंट है, चेस्ट है थर्टी सिक्स, बस्ट है थर्टी एट, वेस्ट है thirty two, height of bust point ten inches, apex to apex seven, cup size है three point five, front deep है eight and half, arm hole है सिक्सटीन एंड हाफ। अभी इसी मेजरमेंट को फ्रंट पहले हम लोग height of bust point ten inches पे मार्क करेंगे। कप का साइजिंग थ्री पॉइंट फाइव पे और एक मार्क किया हूँ। अभी आर्म होल का डाउन एंड चेस्ट पॉइंट इसको मैं सिक्स इंचेस लिया हूँ ऊपर से। अभी इस पे एक लाइन लेता हूँ, सीधा लाइन एक, और एक बस पॉइंट में और एक सीधा लाइन लूँगा। नीचे कप के साइज पे भी और एक सीधा लाइन लिया हूँ। अभी चेस्ट को मैं चार पार्ट करके उसको थ्री बाई फोर्थ ऐड किया हूँ। वैसे ही बस्ट को भी चार पार्ट करके एक पार्ट के ऊपर थ्री बाई फोर्थ ऐड किया हूँ। अभी चेस्ट एंड बस्ट पॉइंट को एक सीधा सा लाइन मिलाते हुआ अभी मैं आर्म होल की कर्व पॉइंट के लिए एक लाइन लूँगा सिक्स इंचेस, सिक्स के ऊपर एक थ्री बाई एट का मार्जिन मार्किंग किया हूँ। ऊपर भाग पे एक छः इंच का और एक मार्क लिया हूँ। इन दोनों को मिलाते और एक लाइन लिया हूँ। अभी शोल्डर्स मिला के मिलाने के लिए बैक को रख के मैं उन दोनों को बराबर करते एक लाइन लिया हूँ। अभी फ्रंट ओपन फ्रंट डीप के लिए eight F eight and half है, उसमें आधा इंच कम करके मैं एट एंड एट इंचेस पे एक लाइन लिया हूँ। इसी में मैं यूनेक का शेप दिया हूँ।
अभी apex to apex seven inches है, उसको आधा करके थ्री एंड हाफ रखा हूँ, उसी पे एक सीधा लाइन। अभी height of bust point centre point से मैं आर्म होल का ये पॉइंट को मिलाता हूँ। इसी पे हम लोगों को डॉट देना है, इस सीधे पॉइंट पे। अभी कप का साइज, इससे पहले एक साइड एक्स्ट्रा कपड़े का मार्जिन के लिए और एक लाइन लिया हूँ। अभी कप साइज के लिए मैं कमर को बाई फोर करके, वेस्ट को बाई फोर करके उसमें जितना बाकी बचता है उसमें आधा इंच यानी थ्री इंचेस बच रहा है, इसमें से आधा इंच यानी हाफ इंच ज़्यादा रख के थ्री प्लस हाफ इंच यानी टोटल थ्री एंड हाफ दोनों को सेंटर करके आधा आधा भाग किया हूँ। इसी पे मैं हल्का सा राउंडिंग लूँगा। ये जगह पे भी एक हल्का सा राउंडिंग। अभी ये कप का डाट मार्क हो गया है। अभी लोअर और बिलो बस्ट पॉइंट इसको कैसा लेना है, यानी बिलो बस्ट का मेजरमेंट अभी देखना है। इन दोनों के कप साइज को आधा करके उसमें क्वार्टर इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे। इसको बोल सकते हैं ये लाइन को below bust length, below height of lower bust point, below bust point दोनों भी कह सकते हैं। यही लाइन से ये लाइन तक, ये पॉइंट्स तक दोनों को मिलाना है। ये पॉइंट्स बस्ट, ये बस्ट कप साइज को बिलो बस्ट के हाइट पे लेके जाएगा, ऐसा मार्जिन किया तो। अभी इन दोनों को मैं हल्का सा राउंडिंग देता हूँ।
ये हो गया कप साइज एग्जैक्ट। इसमें से एक डॉट का हो गया। अभी दूसरा डॉट देखेंगे। ये ये इस तरफ फ्रंट ओपन के तरीके से लगभग हाइट ऑफ बस पॉइंट की एपेक्स को एपेक्स पे एक इंच के पीछे इसको लेना है। ये सेकंड डॉट हो गया आपका। अभी हम लोग तीसरा डॉट कैसा देंगे वो भी देखेंगे। ये तीसरा डॉट पे हम लोग थोड़ा सा एक हाफ इंच का छोटा सा स्ट्रेट लाइन लेना है पहले। इसी स्ट्रेट लाइन को हम राउंडिंग पे बराबर किया तो डॉट मार्क वो आधे पे आधे इंच पे बराबर आएगा। आर्म होल की कर्व से आर्म होल का टर्निंग लेता हूँ। आर्म होल के ऊपर से दो इंच के ऊपर से हम लोग टर्निंग अच्छे तरफ लेना है। यह हो गया आर्म होल का कर्व। अभी इसको चार इंच के नीचे लगभग हम लोग डॉट पॉइंट का मार्किंग देता हूँ। ये हो गया हमारा तीसरा डॉट। इस प्रकार हम लोग three dotted blouse कट कर सकते हैं। अभी हम लोग आर्म होल चेक करेंगे। आर्म होल है सिक्सटीन एंड हाफ, उसको आधा किया तो एट वन बाई फोर है। अभी देखिए एट वन बाई फोर ये बराबर आ गया है। इतने परफेक्टली आर्म होल कट किया तो बराबर फिटिंग भी उतना बेहतरीन आएगा। और एक बार चेक करूँगा, ऊपर के जो मार्जिन निकाल के बाकी का मैं डॉट पॉइंट को भी हटा के ना नाप की नापा हूँ। अभी eight one by four arm hole आ गया है, यानी eight one by four plus eight one by four sixteen and half है। अभी मैं इसको कट करूँगा।
इस तरह three dotted blouse प्रोफेशनली हम लोग कट कर सकते हैं। इसका जो वेस्ट बैंड है मैं नेक्स्ट वीडियो इस सैटरडे पे वो वीडियो से मिलूँगा, तब तक वेट करिए। प्रोफेशनली वेस्ट बैंड भी कैसा कट करना है मैं पार्ट टू के वीडियो पे मैं आपको दिखाऊंगा। सब लोगों को धन्यवाद। Share it and subscribe it. Thank you.